कि दोजार पंद्रा के वर्ष की शुरुआत रातनेतिक फैसलों की शुरुआत दिल्ली से होने वाले और मुझे पश्ट रूप से दिखाई पड़ता है कि दिल्ली में भी मोदी जी का विजयरत इस बार दंगा बजाकर विजय लेकर बिहार की वर्ष की वर्ष मित्रो दोजार चौदा का वर्ष देश के लोग तंद्रक के इतियास में और भारतिय जनता पार्टी के इतियास में एक इतियासी कवर्ष जहां तक देश के लोग तंद्रका सवाल है तीस साल के बाद देश की जनता ने एक नेड़ा एक मेंडेट दिया है पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का मोदी जी को मौका दिया है और जहां भारतिय जनता पार्टी का सवाल है पहली बार देश में किसी घैर कॉंग्रेसी दल्की पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का सोभग्य भारतिय जनता पार्टी को मिला है और नरेंद्र भाई इसके प्रधान मंत्री बनकर देश की अगुवाई करें कि इस 2014 के साल के अंदर यह कि चार विजर्ण सबाओं के चुनाव है है महराज का आया हो somala का गाया जरकन का आया जब्मुक आस्मिर का चारों के चारों चुनाऊ भारतिय जनता पार्डी जीतीए और तीन जगह पर भारतिय जन्ता पार्टी के मुख्यमंद्री आज काम करना है और अब दिल्ली की बारी है साथ तरीकों आप लोगों ने दिल्ली की जन्ता ने ताई करना है कि आने वाले पांच साल तक दिल्ली का सासन की स्व्यक्ति के हाथ में रहेगा कि इस पार्टी के रहेगा एक और भारतिय जन्ता पार्टी है जिसका 50 साल से विचारधारा के अधार पर काम करने का और डेवलप्पन के एजन्दा पर आगे बढ़ने का एक ट्रैक रेकोर्ड है जहां पर भी भार्तिय जन्ता पार्टी की सरकारे बनी वहां से कभी भार्तिय जन्ता पार्टी की सरकारे गई नहीं गुज्रात में सरकार आई चार बार सरकार बनी मद्ध प्रदेश में सरकार आई तीन बार सरकार बनी 36 गड़ में सरकार आई तीन बार सरकार बनी प्राइस्तन में अये दो बार से राजस्तन में हम हैं गवा में आए दो बार से यह भरतिय जन्ता पार्टी का रेकोर्ट है और अब केंद्र में भार्तिय जन्ता पार्टी की सरकार मोदी जी की अगुवाई मेट करें जो वादा करते हो निभाने के ट्रेक रेकोर वाली देश बक्तों की टोली वाली और संगठन के आधार पर चलने वाली भारतिय जनता पार्टी है और दूसरी और आप पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी तो इस पार कहीं ज्यादा दिखाई नहीं पड़ती है दिखाई पड़ती है और आप पार्टी के साथ मकावला है पहले में भारतिय जंता पार्टी की सरकार जब बनी तब देश भर के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा एक जन संपरकभियान भारतिय जंता पार्टी के कारेकरदाओं ने छीड़ा था सिनरेंद्रह मोदी के नेत्रदों में हमारे सब नेताओं हमारे सब कारेकरदा लोगों के सामने गए थे करे़स क्या समस्याओं को उठाएदा उसकी समच्याओं के समाधान का अस्वसन भी दिया और कई चीजों को हम लोगों के सामने रखें कि मुझे कहते हुए आनंद है कि आठी महिने के अंदर इसमें से काफी सारी चीजे नरेंद्र मोदी सरकार ने पूर्ण करी है और काफी चीजों पर काम चालू कर दिया लोगों के अनदर एक हटासाशा की भावना थी एक एक निरासा थी लोगों के अंदर एक भाव खड़ा हुआ था कि राधनिती के अंदर सरकारे कभी लोगों का प्ला कर पाएग या नहीं कर पाएग और आज लोगों के अंदर विश्वास है लोगों का होसला बढ़ा है लोग सरकार के साथ एक जमाना था कॉंग्रेस की सरकार म दिली की शड़कों पर यूँ अंदोलन करता था एक जमाना था कॉंग्रेस के सरकार में कि महिलाए मुंबती लेकर पुरा रोड पर देती थी जैसे ही मोदी जी का नाम भारतिय जंदा पार्टी ने कोशित किया वो अक्रोस चन सभाओं में बदल गया और वो चन सभाए मेंड सब्रकार में बदल गया और सरकार अज लोगों के एजंडा पर काम करें हमने कहा था सबकार कि ये सरकार की सरकार जिसने दस साल तप महंगाई से इस जंता को करा है महंगाई की समस्या को UPA सरकार ने जंता पर थोपा यूपीय सरकार इस Sonia Manwoon की सरकार महंगाई की समस्या को हल करने में फिलफल देखे आठ महिने के अंदर भार्दिय जंता पार्टी की मोधी सरकान ने महंगाई के सूचकान को ठोक सूचकान को जो 6.7 30 सबसे जाथ के बीच में रहता था उसको सुन्य से एक के बीच में लाने का काम एफ़ार्ट ये तुम का पार्टी तो मैं आपको पूछना चाहता हूं कि दुटां के कॉंग्रेस के शासन के अंदर कभी पेट्रोल और विजम के दाम गिरते थे क्या गिरते थे किछे पिछ बताएं गिरते थे I आज आठ महिने के अंदर ग्यारा पार पेट्रोल और डिजर को काम कम करने का काम भारतिये जन्ता पार्टी के से मैं कभ्यास के अधार पर आप लोगों को कहना चाहता हूं आप भी घर में जाकर आपका महिने का बजेट चेक कर लिए जगा किसी भी आए गुप का व्यक्ति हो किसी भी इंकम गुप का परिवार हो उसके एक महिने के बजेट के अंदर पंद्रासो से 25,45 रुप्यों की गमी कराने का काम एप भार्तिय जन्ता पार्टी की मोधी सरकार ने करकर आठ महिने के अंदर के लिए साथ साल से एक कॉंग्रेस पार्टी देश में राज कर रही थी करीब करीब साथ साल राज किया उसके बाद भी देश की साथ प्रतिसक्त जन्ता के पास परिवार में एक भी साथ प्रतिसक देश की जन्ता अपने परिवार में एक भी बेकर्ण बेंग के कौन नहीं रखते हैं दिल्ली के निवाजी साइद इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं मगर गाउं में जुपर पट्टी में दूर दराज के जंगल हों जो देश के नागरिक रहते हैं उनके पास बैंक अकाउंट भार्ट्यों जन्ता पार्टी की सरकार ने भूसना की कि हम जंधन योद्ना का इजाज करें और जंधन योद्ना सुरू ओने के साथ आठी महिने के से अंदर साधे 14 करोड लोगों के बैंक अकाउंट पूरने का काम समाह मित्रों एभारत्य जंट्र पार्ट्टी की सरकार का इस सरकार के सब्सक्राइब यह रहतलु कि सब्सक्रा ने कहा है हम लोग ने कहा था चुनाव कर वक्ट कि हम बेरोजगारी की समस्या को हल करेंगे हम युवाव को रोजगारी देंगे और आज मोदी जी ने 15 अगस को मेकिन इंडिया की घोशना की है और सप्टेम्बर महिने में ही मेकिन इंडिया की योजना को लॉंच करकर दे दुनिया की 3,000 कमपनियों को भारत आने के लिए भ्रक्साहित दिया है हजारों लाखों विवाव को इससे रोजगारी मिलने वाले स्कील डेवलम्मेंट के माध्यम से ग्रेजुएट पेकार की जो प्वाज़ खड़ी होती थी उसके अनर उनको काम मिले इसके लिए एक नया मंत्रा लए और एक मंत्री देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी के निर्टा नरेंद्र मोदी में पाए वित्व काले थन पर हमने कहा था कि भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार कभी इस प्रेश में काले धन को विदेज बेजने वाले को मापने को सब्सक्राइब भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनने के साथी पहली कैबिनेट में पहला प्रस्ताव यह आया कि काले धन के लिए S.I.T. बनाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की मुदी सब्सक्राइब मैं बताना चाहता हूँ इस सरकार ने पहली कैबिनेट में पहला बस्ताव साइटी की रचना का किया था और दो साल से जो सुचनाय आकर बारत सरकार के पास पड़ी थी 600 से 700 से अधिक ब्लेक पनी भेजने वाले लोगों के नाम थे वो लेड़ ही मैंने में दो साल से कॉंग्रेस पेज नहीं सकी लेड़ ही मैंने में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने साइटी को दे दिया और उच पर जहां चल दे लिए मित्रो काले धन पर विश्व में जहां जहां मोका मिलता है मोधी जी एक आम सेयवकी बनाने का प्रयास करते हैं विश्व के देशों के अंदर एक मती खड़ी करकर एक आले धन की समस्या को समाप्ठ करने के लिए मोधी जी ने एक अभ्यान चेला और उसका तूरंध परिय आदर्स ग्राम के माध्यम से इस सरकार ने ग्रामें विकास के ख्षेत्र के अंदर एक नई शुरुवात गाउं के लोगों का भी विकास हो उनके बच्चे भी पड़े वहां भी लाइफ पूचे इस चीज के लिए भारते जन्ता पार्टी की सरकार पर नित्रों रक्षा सरकार पर के सरकार का ध्यान सिमाओं पर नहीं है सिमाओं की सुरक्सा ठिक से नहीं हो रही है अभी अभी मैंने राहूल बाबा का एक भासन सुना राहूल बाबा जानते ना अभी एक भासन सुना वो कहते थे कि वो पहले भी पाकिस्तान की सिमा पर घोली चलती थी अब भी चल रही है कि आने के बाद या फर्क पड़ गया है राहुल बाबा ति आपको फर्क भिकाए नहीं पड़ेगा आपक याँख पर इटालियन चस्मा चड़ा हुआ है आपको पढ़ेगा क्या पर्क पढ़ा है पहले जबाब का साजन्दा सोनिया जी मनमहुन जी का साजन्दा जब गोली भारी की सुरुवाद होती थी तो पाकिस्तान की फॉज की और से होती थी और उसकी समाप्ति भी पाकिस्तान की फॉज की आज मोदी जी के साजन्द में भारतिय ज उसकी समाप्ति हिंदुस्तान की फौज कर रही है लिक्रों इंदुस्तान की फौज यह फर्क पर रहा है राहूल बाबा आपको मालूम नहीं पड़ेगा वहां से बोली आती है यहां से घोला जाता है इंट का जवाब पक्थर से दिया जाता है अधेश के फौजी का मोरल होस अध्या आस्मानों को छूरा है किसी की इजाजत लेने की जरूरत नहीं है सामने से गोली आती है वो भी अपनी आत्मर्क सामें गोली चलाता है और नुक्सान वहीं ज्यादा हो मित्रों भार्द्य जन्ता पार्टि के लिए जो चीजे करने योग्य थी वो सभी भार्द्य जन्ता पार्टि की सब सरकार ने समा को क्योंकि यह हमारा प्राइविल्टी एरिया है हराज्य के नर 24 गंटा बिकली पहुँचे इसके लिए नरेंद्र मोधी सरकार आगे बड़ी के मित्रों और मैं खूचना चाहता हूं मैं कहना चाहता हूं कि यूपिय की सरकार ने दुनिया में देश का नाम काफी नीचे किया था यूपिय की सरकार के वकभी देश के प्रद्यान मंत्री वीदेश जाते थे या नहीं जाते थे बताईए जाते थे ना मोनी बागा जाते थे या नहीं जाते थे दुनिया में किसी को मालूम पड़ता थे अभी मोधी जी वी पक्का बोली आते हैं आप टीवी पर देखते हैं मित्रो ये सनमान नरेंद्र मोदी का नहीं है ये सनमान बारतिय जंटा पार्टी का नहीं है ये सनमान देश के सवासों करोड लोगों का सनमान है जो मोदी जी विदेश में लिखा थी। दुनिया के अंदर देश को देखने का नजरिया भारतिय जंता पार्टी की सरकार ने बढ़ा है। दुनिया के अंदर एक नई सोट शुरूई हुए 21 सितब्दी भार्टी जन्ता पार्ट पहले तो जान मंत्री जी विदेश जाते थे तो हाथ में अंग्रेजी टाइप किये हुए दो पेज होते थे वो पढ़ जाते थे सब्सक्राइव oru हैं तो कभी कभी तो पंड़ने भी उलट जाते थे गल्टे मलें मरब ब्रहा्म प्रवाही दुनिया को सभोविदीश करते और तो देज के नागरीक करण रदय हिंदी के सनमान से गतदीर पुझाता है बार्टिय जंता पाइटी ने देज की राष्टता पाशा को दुनिया में सनमान दिलाने का क्याम किया है मित्रों और इंप्रियाटी कॉंप्लेक को लगुता ग्रंदी के बगर हिंदी में भासन करकर मोदी जी ने अपनी देश भुतिखा परिचे दिया है मित्रों भार्दिय जन्ता पार्टी ने ब्रस्टाचार के खिलाब बहुत बड़ी आवाज उठाई थी यूपिये सरकार के अंदर दस साल के अंदर चालीस से ज्यादा बड़े-बड़े घोटाले बार निकले और बारा लाग करों रुप्या एक कॉंग्रेसी खा गए ड़कार भी नह ले हुए है कॉंग्रेसी या तो कोई भी विपक्स बता दे एक भी घोटाला हुआ है तो इसको लेकर बाहर आए मैं आप लोगों पास स्वस्त करना चाहता हूं दोजार उन्लिस के अंदर बार्दी जन्ता पार्टी के कारकदा आपके पास दुबरा मेंड मेट लेकर आएंगे ऐसे ही गवरों के साथ आएंगे भार्दी जन्ता पार्टी की सरकार के काउंट में एक भी घोटाला नहीं होगा ये पारदर्शी सरकार है प्रामानिक सरकार और मित्रों कॉल ब्लोग की बात हो या पाकी खदानों की बात हो हमने एक पार दर्सी निती अपनाई और इसी के कारण देश के अंदर विकास जो रुका पड़ा था वो रिकास को आगपईये लगे हैं इसमें वृत्ति हो रही है चार पउंच पतिसर विकास थी वह पांच पॉंच पतिसक एक एक ये तीम हमें वे दिल्भी के अंदर भी है अनधिकृत कोलणियों का जो लगा वो कब का कब से यहां के लोगों को परिषान करता था करता था या ने करता था ब्रिया करता था ना आठी में अध्यादेश लाकर भारतीय जनता पार्टी ने अनधिकृत को लेनों का काम समाप्त कदिया है उनको अधिकार दे दिया है और एकाम मोदी सरकार ने किया है जुकी जौपरियों के लिए भी हमने कहा है मोदी जी ने एलान कहा है जहां जुकी वही कर देंगे वक्का मकान हर विप्ति को देंगे मित्रों हम जो कहते हैं वो करते हैं और अभी अभी एक नई पार्टी बनी श्रीमान केजरिवाल जी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि दो दिन से भारतिय जंता पार्टी के कार्यकता हरोत पांच सवाल पुगते हैं पांच सवाल इगका भी जवाब देना चाहिए या नहीं देना चाहिए बताईए देना चाहिए नहीं देना चाहिए मैं अभी कुछ बताओं उनके बारे मैं आपको सवाल पुछो पक्का आप मुझे बताईए जो आप फार्टी के मिता है जब अन्दान दोलन में चुड़े दब उन्होंने कहा था या नहीं कहा था कि मैं कभी चुनाव नहीं लड़ूंगा चुनाव लड़े या नहीं लड़े चुनाव लड़ने के वक्त उन्होंने कहा था या नहीं कहा था कि हम कभी कॉंग्रेस का समर्धन नहीं लेंगे कहा था लिया या नहीं लिया लेकर मुख्यमंत्री बन गए उन्होंने कहा था या नहीं कहा था कि हमारी सरकार बनेगी किने ही दिन में सिलाद इख़ित पर आश्टम अंडर खेलो के लिए एफायर बनाएंगे कहा था, एफायर बनाई, कैसे बनाते हुंका समर्दन दे कर बैठे थे, उन्होंने कहा था, कि हम मैट्रो के अंदर गुमेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, मैट्रो के अंदर अब दिख अब जोपड़ियों की हम समस्या हल करेंगे कुछ किया use उन्होंने कहा था कि कॉंट्रेक लेवर को हम परमेनन करेंगे किया है उन्होंने कहा था कि हर सक्ता लोग संपर करकर लोग तरबार फरेंगे एक बार किया भात कर छत पर चट गए बात में कभी नहीं किया किया मित्रों ये जब प्रचार करने निकले थे ना तो गाड़ी लेकर आए थे कौन से गाड़ी याद है न कैसे कलर की नीले कलर की वैटना अब उन्चास दिन के सासन में वह स्यू फोर पर पहुंचे और कहते हैं पांच साल का मेंडिट दिजिए अगर दिल्ली की जनता इनको पांच साल का मेंडिट दिती है तो घर के आगे एस यू फोर की जगा एरोप्लैन पार्क करेंगे पांच साल के मित्रों जिनों ने कहा था हम वी आईबी कल्चर में नहीं मानते वह एक्जिकुटी क्लास से दुबई जाने लगे जिनों ने कहा था कंपनियों से चंदा नहीं लंगे कंपनियों से चंदा लेने लगे जिनों ने कहा था हम अन्ना जी के सिंहिंदों पर चलेंगे इन्होंने सारे सिंहिसान छो है मित्रों पूरा जिवन किया यह सब कुछ नहीं कहा जो उन्होंने करा जो इन्होंने कहा थे आप ऐसा मत सच्छे है कि उन्चात्तिन के अंगर यह लोगवाल के कारण इस्तिफा दिये थे मैं बताओ क्यों दिये थे बताओ लोगसभा का चुनावाना था उनको प्रधान बनने मंध्री बनना था इसलिए इस्तिफा दे दिये पुरे देश में देश की जंटा के सामने आप पार्टी को लड़ाया लड़ाया नहीं लड़ाया क्या हुआ बहीं अरे जमानत छुड़िये काफी केंडिडेट भाग गए जो बज़ेते उनकी जमानते जप्वाग गए कासी के अंदर वो गए प्रधा करूं या जीदू बना इसके लोगों की सिवा करूंगा हारने के बाद हाथ तक के जिरिवाल वो कासी वाले टून रहे हैं कल यहां टॉर्च लेकर गुंते थे कि कहीं दिखाई पड़ते या नहीं दिखाई पादे नित्रहिनों ने जीवन में हम जगे से पहगा है वह आई जी के साथ जोड़े हैं बीच में ही भाग कर पॉलिटिकल पार्टी बनाकर सरकार बनाई बीच में ही इस्तिफा देकर बाद गए लोग सबह लड़ने गए वहां से बाद कर फिर से दिल्ली का चुनाव लड़ने आप मुझे बताई दिल्ली की जंता को क्या चाहिए एक और के गए बादर्शिटा से डेवलेप्मेंट देने वाली मुदी सरकार एक वार्देश को संमान दिलाने वाली मुदी सरकार है और दूसरी और जूटे वादों के अधार पर ब्रांति फेना ले पहलाने वाली आप पार्टी याप किसको करेंगे बताई है करेंगे अगर आप लोग यहां सरकार बनाना चाहते हैं तो मैं आपको रास्ता दिखेंगे कि है यहां जितनी लोग बैठेंे उनके परिचित 20 लोग ऊंगे या नहीं होंगे पतनी बेटा पती सगावाला 20 लोग हूंगे या नहीं हूंगे आपका मांते हैं वह 20 लोग पक्का मांते हैं तो आप लोग आता ही कर लिए इस जबा से जाने के बाद साथ तरीकों आपने 20 वोट पार्टी एजनता पार्टी के लिए दलवाना है अपने आप 34 मुखी बड़े मार्जिन से चुनाज़ू कर बारा है आप करेंगे पका जरा हाथ कड़ा कर दिये आप लोग भार के जनता पार्टी के साथ जुबना चाहते हैं पका तो मोबाईल निकाले कितने लोगों के पास मोबाईल निकाले जरा निकाले निकाले कितने लोगों के पास मोबाईले निकाले मैं एक नमबर बोलता हूँ आप डायल करिए आप भार की जनता पार्टी के सदस्य बन जाएंगे बनना रहे बन रहे अरे भाई तो छुटे होंगे मैं नमबर को देता हूँ बोलो नमबर वन एक जिरो जिरो टू जिरो टू जिरो टू जिरो अब डायल कर दीजिये कर दिया अब एक ऐसे में साएगा आप भार्टी जनता पार्टी के सदस्य बन जाएंगे अब आप मुझे बताइए आप भार्टी जनता पार्टी के सदस्य बने हैं तो आपके वोट पर मेरा अधिकार है या नहीं है विया पक्का है आपके दोस्तों के वोट पर अधिकार है आपके परिवर्ट के वोट पर अधिकार है तो मित्रो साथ तारिक को सुबह 10 बजे के पहले भार्थिय जन्ता पार्टी का हर समर्दब देश के अंगर परिवर्टन का संदेश करने के लिए देश की विकासियत्रा के अंदर दिल्ली को जोडने के लिए मोदी जी के हाथ मद्बूत करने के लिए और दुनिया में देश का सन्मान बढ़ाने के लिए कमल के निसान पर प्टन दबाए और भारतिय जंदा पार्टी को विजई बना कर मोधी जी के हाथ मधुद करिए यही अफिल करने आया है आप लोग मिले साथ सहमत है तो तो अग्वों हाथ कढ़ा कर कर बुलिए बरत मतकी बरत मतकी बरत मतकी बंदे मत्रम करोरे रुपे हिंदुस्तान के बाहर पड़े हुए है उसको मैं उठा के यहाँ वापिस लाओंगा पंद्रा लाग रुपे आपको मिले आपको नहीं मिले मगर मोदी जी ने दस लाग रुपे का सूप पेंड़